हेलो दोस्तों, I am Naveen और मैथ्स टीचर, और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class 9 चैप्टर 1 के एक टॉपिक एक्सपोनेंट ऑफ रियल नंबर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सम, जो कि मैंने आर डी शर्मा से लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, हमें यहाँ पर x और y के लिए सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम इसे सॉल्व करेंगे तो एक इक्वेशन बनेगी, और फिर इसे सॉल्व करेंगे तो एक इक्वेशन बनेगी। फिर जब आप दोनों इक्वेशन को आपस में सॉल्व करेंगे तो x और y की वैल्यू निकलेगी। तो देखिए किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर है थ्री की पावर x, इसको एज it is लिख लेता हूँ मैं, और नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई यहाँ है थ्री की पावर वाई। अब देखिए बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाती है। देखिए अगर x की पावर m हो मल्टीप्लाई x की पावर n हो तो हम पावर को प्लस कर देते हैं। तो इस लॉ का यूज़ करके हम यहाँ पर इन दोनों पावर्स को ऐड कर लेंगे। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि थ्री को एक बार लिखूंगा, यहाँ पर टू प्लस वाई और यहाँ पर है थ्री की पावर x। अब देखिए यहाँ पर बेस सेम है तो इसका मतलब एक्सपोनेंट आपस में एक दूसरे के इक्वल होंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि x जो है वो इक्वल होगा टू प्लस वाई के। अब दूसरी तरफ हम इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एट लिखा है तो एट को हम लिख सकते हैं टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई यहाँ दिया हुआ है टू की पावर वाई इक्वल टू। अब फोर को भी हम लिख सकते हैं टू की पावर टू और बाहर है x। तो अब देखिए अगर x की पावर m हो बाहर n हो तो हम इस केस में पावर्स की मल्टीप्लाई करा देते हैं। तो इसीलिए हम टू को x से मल्टीप्लाई कराएंगे अगले स्टेप में। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई टू की power y equal to two into x two x हो जाएगा, टू की पावर टू एक्स। देखिए यहाँ पर भी बेस सेम है तो एक्सपोनेंट को हम प्लस कर सकते हैं। तो इसलिए हम यहाँ पर इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि टू की पावर थ्री प्लस वाई और यहाँ पर है टू की पावर टू एक्स। जब यहाँ पर बेस सेम है तो इसका मतलब एक्सपोनेंट भी आपस में सेम होंगे। तो इसलिए मैं यहाँ कह सकता हूँ कि थ्री प्लस वाई जो है वो यहाँ टू एक्स के बराबर होगा, यानी कि यहाँ पर ये दोनों बेस जो है एक दूसरे के इक्वल मैं रख सकता हूँ। अब देखिए इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेता हूँ मैं इक्वेशन को। तो यहाँ पर x अपनी जगह पर है, y इधर आएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, टू अपनी जगह पर है। तो x minus y equal to two ये इक्वेशन बन गई। और इधर यहाँ पर देखिए टू एक्स अपनी जगह पर है, ये y अगर उधर जाएगा तो माइनस का होगा और थ्री जो है वो यहाँ पर है। तो यहाँ इस तरह से two x minus y equal to three जो है वो दूसरी इक्वेशन बन गई है। तो इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लेता हूँ और इसको इक्वेशन सेकंड। अब इन दोनों इक्वेशन को आपस में मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि subtract equation first from second. तो मैं फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड में से सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं सेकंड इक्वेशन लिखूंगा। सेकंड इक्वेशन है two x minus y equal to three और फर्स्ट इक्वेशन है मेरी x minus y equal to two. तो जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें साइन चेंज करने होते हैं। तो यहाँ प्लस है तो माइनस हो गया, यहाँ माइनस का साइन है तो प्लस होगा, यहाँ प्लस है तो माइनस होगा। यहाँ पर देखिए प्लस का y और माइनस का y आपस में हो जाएगा कैंसिल, और यहाँ टू एक्स में से x गए तो बचा x, और यहाँ देखिए थ्री में से टू गए तो बचा वन। तो इस तरह से x जो है वो वन के इक्वल आ गया है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि x यहाँ पर वन है। अब पुट करूँगा मैं x को किसी भी एक इक्वेशन में, तो मैं पुट कर रहा हूँ x equal to one in इक्वेशन फर्स्ट। तो इक्वेशन फर्स्ट में मैं x की वैल्यू पुट कर रहा हूँ, तो x की वैल्यू पुट करके हम y की वैल्यू निकालेंगे। तो पहले मैं इक्वेशन लिख लेता हूँ कि x माइनस वाई जो है वो टू के इक्वल था फर्स्ट इक्वेशन के अकॉर्डिंग, तो x जो है यहाँ वन है, one minus y equal to two. अब ये जो माइनस वाई अपनी जगह पर है, वन जो है राइट में शिफ्ट होगा तो ये माइनस का हो जाएगा। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि टू माइनस वन हो गया यहाँ वन और यहाँ है माइनस वाई, इस वाले माइनस को हम ट्रांसफ़र कर देंगे तो y की वैल्यू आ जाती है हमारे पास माइनस वन। तो x हमारा वन आ गया है, y की वैल्यू माइनस वन आ गई है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स class 9 के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।